हलो एब्रिवान वेलकम टू गोल्डी जेस्फिल किचन आग जो ब्रेकफास्ट के लिए स्मूदी हम बनाने जा रहे हैं वो है पपाया एपल स्मूदी यह देखे मैंने पपाया ले लिया है एक कप यह ना फ्रोजन है जो मैंने फ्रिज में काटके रखा था वो पपाया है ए दही है और आधा कप हमने अल्मंड मिलक लिया है ओड्स है है रॉठ्स है memoryren यंवात बहुते इनसारं आ आपी लिऑ को मैंने डॉयाना था यंदा हों nggak है आप चाहें तो डेट बहुते है है रह श्कतित के पहले पानी में भी हो दिया है और मैं दिखाओं आपको मैं ऐसे फ्रोज करके रख लेती हूं अगर कभी भी ऐसे स्मूधी बनानी हो वैसे तो जो भी फ्रेश फ्रूट्स होते हैं उनका मकाबला नहीं है बट एक दिन में ऐसे कुछ नहीं होता और स्मूधी भी आपकी क्रीम नहीं बनती है आए स्टार्ट करते हैं और यह चोटा सा अध्रक का टुकड़ा है बहुत ही चोटा सा यह डालेंगे सबसे पहले हम जार में लिक्विड डालेंगे दूल डाल देंगे अब इसके बाद हम दही डालेंगे पोदीना पत्ते अध्रक डाल देंगे ओट्स डाल देंगे नीबुकरस डाल देंगे अब हम इसमें काला नमक और यह दालचीनी पाउडर डालेंगे हनी डालेंगे और इसके साथ ही अब हम इसमें फ्रूट्स डाल देंगे एपल है एक छोटा एपल है और साथ में यह फ्रोजन पपाया है अब हम इसको सबको एक साथ में ला लेंगे केवल चीया सीड छोड़के ना हम सब कुछ डाल देंगे तो यह देखे हमने एक बार इसको पीसा है यह थोड़ा थिक है मैं थोड़ा से इसमें पानी डाल नहीं हूं थोड़ा सा और फिर इसको एक बार ग्राइंड करती हूं फिर देखते हैं क्या कंसिसेंसी आती है यह देखे अब जैसी मुझे थिकनेस चाहिए थी ना वह पर्फेक्ट है तो आपको जैसी चाहिए ना आप वैसी रख सकते हैं तो आएए इसकी करते हैं प्लेटिंग यह लिया है हमने ग् कर लिए हमने तो कुछ हम नीचे डालेंगे ग्लास में ताकि वो देखने में सुन्दर लगे और कुछ हम उपर से गार्मिश करेंगे अब हम इसमें डालते हैं यह स्मूधी देखे कितनी बढ़िया यह स्मूधी है तो आप जरूर ट्राइ कीजिएगा जरूर बताएगा कि आपकी स्मूधी कैसी बनी हम इसको उपर तक भर लेते हैं और देखिए लग रहे हैं बढ़िया नीचे चिया सीट्स है उपर भी हम चिया सीट्स से इसको डेकोरेट करेंगे थोड़े सी चिया सीट्स हम इसमें डालेगे और देखिए बहुत बहुत है आप जरूर बनाएए और पीजिए जब कभी लगता है ना समर्ज में कुछ खाने का मन्नी है तो हमें यह लगता है कि चलिए कुछ हलका सा बनाते हैं और अच्छा सा बनाते हैं इसमें लगाते है हम यह जीमी है ऑर मैंने टेस्ट किया है इतनी यमी ना बता नहीं सकती है कि पुदीने का फ्लेवर है साथ में हम डालेंगे थोड़े सिये हैं क sih एक गृप कटे वो है अब देखिए तो लग रही है न सुन्दर तो खाने में भी टेस्टी है और देखने में भी सुन्दर है बहुत ही बढ़िया यह है रेसिपी हमारी आप ट्राई कीजिएगा थैंक यू सो मच फो वाचिंग मैं रेसिपी